तो फाइनली दोस्ते आज की इस वीडियों में हम बात करेंगे इंडियन सिनमा की दो बड़ी फिल्मों के बारे में जिसमें सारुखान के फिल्मों जवान थलावदी विजे की फिल्म दागौड सामिल है और जानेंगे कौन से फिल्म ने मारे शुर्वाती 20 दिनों में वॉक तो दोस्तों यह सब जानने से पहले अगर आप इन दोनों फिल्मों में से कौन से फिल्मों के बहतरीन फिल्म मानते हैं सारुखान की फिल्म जवान या थालापदी विजे की फिल्म दागवाट को हमें कॉमेंटे में जरूर बताना तो दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं बो बॉक्स ओपीस के बारे में तो दोस्तों सारुखान की फिल्म जवान अपने पहले दिन इंडियान बॉक्स ओपीस पर 55 कोड को अपनिंग की तो यह फिल्म अपने पहले दिन वॉल्डवाइड बॉक्स ओपीस पर 139 कोड की कामाई की थी तो दूसरे दिन फिल्म ने इंडिया जवान अपने पहले हफते इंडियान बॉक्स पर 390 कोल की कमाई की तो यह फिर अपने पहले हफते ऑल्डवाइड बॉक्स ओपिस पर ने ञें तौछ कह विल्म की दिनों की केलेक्शन के तो दोस्तों सारुखान की फिल्म जभान अपने बिश्वे दीन 490 लों का केलेक्शन चेला की खेक्शनों में इंडियान बॉक्स पर पास 31 कोड़ को हो गया था तो इंडिया गुराज केलेक्शन चोस उनासी कोड़ का तो जवान फिल्म का वल्डवाइड बॉक्स ओपीस केलेक्शन थुराती बीस दिनों में एक अजर अठर कोड काकड़े को टाच कर लिया था तो दोस्ता बात करते थालापुदी विजे की फिल्म दा गौट के बारे में तो दोस्ता आपको बता दूए इस फिल्मों को बैंगर परवु ने डारेक्ट किया जिसका बज़र चार सो कोड़ रूपया है और ही दोस्ता ब इंडिया से 25 कोड़ पचास लाग के लेक्शन किया तो तीसरे दिन फिल्मों ने कमाए थे 33 कोड़ पचास लाख रूपये तो वही दोस्तों बात कि फिल्म की पहले हपते की बॉक्स ओपीस के लेक्शन के बारे में तो दोस्ता आपको बता दूए दागोट फिल्म अपने इंडियान बॉक्स ओपीस पर 178 कोड़ की कमाई के तो यह फिन अपने पहले हफ्ते वर्डवाइड बॉक्स ओपीस पर 340 कोड़ पचास लाग कामाने में काम्याब रही तो दूसरे हफ्ते फिल्म इंडिया से 33 कोड़ 95 लाग की कमाई के दोस्तों दागोट फिल्म अपने विश्वे दिन यानि आज इंडिया से लगभग एक कोड़ पाच लाग कमाती नजर आ रही है जिसे इस फिल्मा के कैलेक्शन शुरुवाती 20 दिनों में इंडियान बॉक्स ओपीस पर 247 कोड़ का हो जाएगा तो यह वाल्राइट बॉक्स ओपीस पर दागोट फिल्मा के क केलेक्शन शुरुवाती 20 दिनों में 453 कोड़ काखड़े को टाच कर लेगे तो दोस्ता आच एक एक एलेक्शन के मामले में सारुखान के फिल्म जोवान ने मारी बॉक्स ओपीस पर बाजी सारुखान बना आज का सबसे बड़ा सुपरिश्टार